गुड इवनिंग, नमस्कार। मैं पहले ही ये बात साफ कर दूँ कि ये ज़रूरी नहीं है कि मेरे सवाल मुझे एक बुद्धिमान व्यक्ति साबित करने के लिए हों। मैं इतना बुद्धिमान नहीं दिखना चाहता और ना ही ये चाहता हूँ कि मुझे इतना सीरियसली लिया जाए कि इनके उत्तर देना सद्गुरु की जिम्मेदारी बन जाए। <laughs> मेरे सवालों में एक बच्चे के जैसी जिज्ञासा होगी जो जानना चाहता है। ये हो सकता है मैं ये सवाल आप लोगों की ओर से पूछ रहा हूँ, पर मुझे अपना मजाक उड़वाने में कोई दिक्कत नहीं होगी जब तक मुझे कुछ जवाब मिल रहे हैं।
आप काफी फायदे वाली कुर्सी पर हैं, और ऐसा इसलिए क्योंकि सवाल के साथ कुछ गलत नहीं हो सकता, केवल जवाबों में गड़बड़ी हो सकती है।
ठीक है,
तो आप शुरुआत से ही फायदे में हैं।
ग्रेट। आइए मेरे पहले सवाल से शुरू करते हैं। क्या आप मानते हैं कि भगवान है?
आइए इसे समझते हैं। भगवान को समझने से पहले आइए बिलीफ यानी मान्यता से निपटते हैं। आप किसी चीज को क्यों मानते हैं? कोई कुछ मान लेता है क्योंकि वो इतने ईमानदार नहीं है कि स्वीकार कर लें कि वो नहीं जानते हैं। आप सिर्फ दो ही तरह के हो सकते हैं, या तो आप किसी चीज को जानते हैं या चीज को नहीं जानते। पर जिस भी चीज के बारे में आप नहीं जानते, जब आप खुद को बहाने देते हैं, उसे कहते हैं बिलीफ या मान्यता। सीधे सीधे स्वीकार करने के बजाय कि मैं नहीं जानता, आप कुछ मान लेना चाहते हैं। ऐसा कोई मान लेता है कि भगवान होते हैं, कोई मानता है कोई भगवान नहीं होते। दोनों एक ही नाव में हैं। उन्हें लगता है कि वो अलग हैं, पर दोनों ही इतने सुलझे हुए नहीं हैं कि स्वीकार कर लें कि वो नहीं जानते। इसमें दिक्कत क्या है कि आप ये समझें जो मैं नहीं जानता मैं नहीं जानता। उन्हें दिक्कत इसलिए है क्योंकि वो मैं नहीं जानता की महानता को नहीं समझते। मैं नहीं जानता एक बहुत बहुत बड़ी संभावना है। अगर आप इस एक चीज को समझ गए कि मैं नहीं जानता, सिर्फ तभी जानने की संभावना आपके अंदर पैदा होगी। अगर आप समझ गए कि मैं नहीं जानता, तब जानने की लालसा आएगी। अगर लालसा जगी तब तलाश शुरू होगी। अगर तलाश शुरू हो गई तब संभावना आप में जीवित रहेगी। वो सब कुछ जिसे आप नहीं जानते, अगर आप उसे मानने लगे तो आप जानने की संभावना को ही खत्म कर देंगे। हर जगह मान्यताएं, मान्यताएं और मान्यताएं हैं, पर साथ ही साथ भगवान के होने की सोच पूरी दुनिया में है। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि देखिए, लोगों का भगवान को बनाना बिल्कुल सही है। हमारी संस्कृति में यही तो बात है। यहाँ हमारे पास 33 करोड़ देवी देवता हैं, क्योंकि यही संस्कृति है जिसने ये समझा कि भगवान हमारी रचना है। हमारे यहाँ इष्ट देवता होते हैं। आज आप अपने भगवान खुद बना सकते हैं। अगर आपको यहाँ मौजूद देवी देवताओं में से कोई पसंद नहीं तो आप अपने भगवान खुद बना सकते हैं। अपने बगीचे के एक पेड़ को, बगीचे के एक पत्थर को, अपनी माँ को, पत्नी को, जिसको भी चाहें, या किसी भी चीज को। आपको ये बर्तन पसंद है, आप इसको अपना भगवान बना सकते हैं। इस देश में ये किसी को अजीब नहीं लगेगा, क्योंकि हम समझते हैं कि ये हमारी रचना है।
वैसे भी इस सृष्टि की हर एक चीज़ में सृष्टा का हाथ है। आप जिस भी चीज़ से जुड़ सकें, आप उसका इस्तेमाल करें, ये बिल्कुल ठीक है।
मैं इस पर बहस नहीं करना चाहता तो आपको क्या लगता है कि हमारे सारे पुराण, महाभारत, रामायण, शंकर, राम, सीता, ये सब नकली हैं?
नहीं, उनके पीछे इतिहास है।
ठीक है।
ये बताने के लिए इमारतें हैं कि वो थे। अभी भी विवाद चालू है। विवाद चल रहा है मतलब वो वाकई थे। है कि नहीं? है कि नहीं?
नहीं पर मैं इस बात के बारे में थोड़ा और जानना चाहूँगा। हमारे यहाँ बहुत बड़ा मंदिर मस्जिद विवाद चल रहा है, अयोध्या मामला है, वगैरह वगैरह, हम उस पर अब भी लड़ रहे हैं। तो इतना सारा लड़ाई झगड़ा क्यों चल रहा है? अगर कोई भगवान नहीं होते या अगर ऐसी ऐसी मान्यता है?
मैंने तो ऐसा नहीं कहा।
नहीं, आपने कहा कि एक मान्यता होती है लोगों को विश्वास करने के लिए कोई चाहिए होता है।
हाँ, दुनिया में दुनिया में सारी लड़ाई अच्छे और बुरे लोगों के बीच नहीं है, जैसा कि लोग इसे दिखाते हैं। दुनिया में सारी लड़ाई एक इंसान की मान्यता के खिलाफ दूसरे इंसान की मान्यता की है। अगर आप समझते कि मुझे वाकई नहीं मालूम है, तब आप किसी से न लड़ते। क्योंकि आप किसी चीज़ में विश्वास करते हैं और कोई और किसी और चीज़ में, आप दोनों का आज नहीं तो कल लड़ाई करना तय है। सवाल बस इतना है कि आप इसे कितने समय तक मैनेज कर सकते हैं। एक ना एक दिन ये बात बाहर आ ही जाएगी। एक समय था जब लोग मान्यता के टूल के हिसाब से चलते थे, जब इंसानी बुद्धि एक खास तरह की हुआ करती थी। आज समय आ गया है कि इस धरती पर काफ़ी बुद्धिमत्ता है। अब समय आ गया है कि हम इंसानों में एक विशेष स्तर की लालसा स्थापित करें, बजाय इसके कि उनमें बस मान्यताएँ ठूसते जाएँ।
लोग आप पर विश्वास क्यों करते हैं?
किसने कहा वो मुझे मानते हैं?
ये पूरा ऑडिटोरियम खचाखच भरा है, सब लोग ताली बजा रहे हैं।
नहीं नहीं, वो यहाँ बैठकर मेरे कहे हर एक शब्द को जाँच परख रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि मैं जो कुछ भी कहता हूँ उसे मान लेते हैं। मुझे तो ये लोग समझने और परखने के लिए काफ़ी स्मार्ट दिख रहे हैं।
मैंने मैंने इस ऑडिटोरियम में परफॉर्म किया है, ये कभी इतना भरा हुआ नहीं था। तो कुछ तो ऐसी बात होगी जो आपको लेकर इनके विश्वास में है कि ये आपकी ओर आदर से देखते हैं। वो आप पर इतना भरोसा क्यों करते हैं? वो आप पर इतना विश्वास क्यों करते हैं?
चलिए विश्वास शब्द को हटा देते हैं। हाँ, वो मुझ पर भरोसा करते हैं।
ओके, मेरे शब्द कुछ और हो सकते हैं। क्या आपको लगता है कि सद्गुरु के पास ऐसी शक्तियाँ हैं जो आपके पास नहीं हैं?
वो मेरी तरह मोटरसाइकिल नहीं चला सकते, ये पक्का है।
वो कौन सी शक्तियाँ हैं? वो क्या है जो आपको अलग बनाता है, आपको खास बना देता है? वो क्या है जो पल्लवी गुप्ता को आप पर एक किताब लिखने और उसका शीर्षक यू देने पर मजबूर करता है? यहाँ इतने सारे लोग हैं जिन्हें मैं जानता हूँ कभी ऐसे फ़ंक्शन में नहीं आएँगे, वो यहाँ आए हैं और टाइम पर आए हैं। आप में ऐसा क्या है जो आपको अलग बनाता है?
क्योंकि वो जानते हैं अगर वो टाइम पे नहीं आए तो मैं उन्हें अंदर नहीं घुसने दूँगा।
पर उनकी ऐसा करने की हिम्मत नहीं है।
तो क्या है जो आपको अलग बनाता है?
तो अलग क्या है? देखिए, सवाल कुछ अलग होने का नहीं है। जब आप खास बनने की कोशिश नहीं करते, बस जैसा जीवन है वैसे ही रहते हैं। यानी अगर आप खुद को खास बनाने की कोशिश नहीं करते, क्योंकि खास बनने की इच्छा इंसान के अंदर बसे एक खालीपन या किसी खास कमी की वजह से आती है। खास बनने की ज़रूरत ही कहाँ है? हर इंसान अपने आप में अनोखा है। अगर वो खास बनने की कोशिश करता है तो वो केवल किसी की नकल उतारता मिलेगा, वो जैसा है वैसा नहीं रहेगा। तो जब जीवन अनोखा है, धरती के हर पेड़ की पत्ती अनोखी है, सृष्टि का हर अणु अनोखा है, तो आपको खास बनने की ज़रूरत ही क्या है? अनोखा होना खास होने से बेहतर है, है कि नहीं?
आपने अब भी मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया है। मुझे लगता है कि ये जानना मेरे लिए ज़रूरी है।
देखिए, अभी
आप में अनोखी बात क्या है?
देखिए, अस्तित्व की प्रकृति ही कुछ ऐसी है। आपके आसपास होने वाली हर चीज़ की प्रकृति ही कुछ ऐसी है। अगर आप मिट्टी को खाने में बदल दें तो हम इसे खेती कहते हैं। उसी मिट्टी को क्या आप खा सकते हैं? क्या आप मिट्टी को प्लेट में लेकर खा सकते हैं? नहीं, लेकिन अगर आप रुकें, आप उसमें बीज बोएँ और रुकें, तो वही मिट्टी भोजन बन जाती है और हम उसे कितने आदर के साथ खाते हैं। लेकिन ये तो कुछ और था, पर जब आप इसे खाते हैं तो ये हड्डी और मांस बन जाता है, ये आप बन जाते हैं और वो आपके और बाकी लोगों के लिए कितना कीमती है। तो जीवन इसी तरह चलता है। जो गंदगी थी वो फूल बन जाएगी, सिर्फ अगर आप उसे सही दिशा में पनपने दें। ये फूल, इसकी सुंदरता और खुशबू गंदगी से आती है। आप इसकी जड़ में जितनी ज़्यादा गंदगी डालेंगे, फूल उतना ही ज़्यादा बढ़िया खिलेगा। तो सवाल अलग होने के बारे में नहीं है, ना ही कुछ खास होने के बारे में है। सवाल सिर्फ इतना है कि क्या आप खुद को खिलने देंगे या आप बस खुद को गंदगी में लोट लगाते रहने देंगे।
मुझे भारतीय होने पर बहुत गर्व महसूस होता है और मुझे यकीन है बहुत से लोगों को होता होगा, पर भ्रष्टाचार मुझे परेशान करता है और मुझे यकीन है आपने भी इस पर बात की होगी। आपको लगता है आध्यात्मिकता भ्रष्टाचार से छुटकारा दिलाने में कुछ हद तक मदद कर सकती है?
चलिए इस भ्रष्टाचार को सही नजरिए से समझते हैं, बजाय इसके कि आप उन मुट्ठी भर लोगों के खिलाफ प्रतिक्रिया करें जो फायदेमंद स्थिति में हैं। <laughs> ठीक है, मैं चाहता हूँ कि आप इसे समझें, क्योंकि स्वतंत्र भारत के इतिहास में यह पहली बार है, यानी चौंसठ सालों में, यानी लोगों की दो पीढ़ियों में, उनमें से कम से कम 50 से 60 परसेंट लोगों के साथ इतना बुरा हुआ है। आज आप और मैं यहाँ पर बात करेंगे और घर जाकर अच्छे से खाएँगे। हमारे यहाँ इतने सारे लोग हैं, लगभग 40 करोड़ लोग, जो ऐसा नहीं कर सकते। तो अगर हम अगले पाँच से दस सालों को ठीक से संभाल लें, हम इसको बदल सकते हैं। ये एक बहुत बड़ी संभावना है जो हमारे सामने खड़ी है। एक आर्थिक संभावना है जो उस मोड़ पर बैठी है, जहाँ अगर हमने सही चीज़ें की तो हम उनकी जिंदगियाँ बदल सकते हैं। वो लोग जो ठीक से पेट नहीं भर पाते, वो बच्चे जो बहुत कुपोषित हैं, यानी कुपोषण के सबसे ऊँचे स्तर पर हैं, जो पढ़े लिखे नहीं हैं, जिन्हें वो मौका नहीं मिलता, वो जो सामाजिक और आर्थिक हालातों की गर्त में हैं, उनकी जिंदगियाँ अगले पाँच सालों में बदल सकती हैं, अगर हम सही काम कर लें। हर भारतीय को यह समझना चाहिए, यह सिर्फ़ अर्थव्यवस्था यानी स्टॉक मार्केट की बात नहीं है, ये उन भूखे लोगों के बारे में है जिनको खाना मिल पाएगा। अर्थव्यवस्था का मतलब स्टॉक मार्केट नहीं होता। अर्थव्यवस्था का मतलब विदेशी कारों का भारत में आना नहीं है। अर्थव्यवस्था का मतलब ये नहीं कि आपके पास पहनने को बेहतर कपड़े हैं, इसका मतलब ये सब नहीं होता। अर्थव्यवस्था को बेहतर बनाने का मतलब है कि देश में कोई बच्चा भूखा नहीं होगा, जो कि एक ऐसी चीज है जिसके लिए हम सबको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। और ये संभावना खतरे में है। मैं जहाँ भी जाता हूँ, मैं दुनिया के जितने भी आर्थिक और राजनीतिक नेताओं से मिलता हूँ, सबके सब यही कहते हैं, हमें भारत आना है, भारत एक बहुत बड़ी संभावना है, लेकिन भ्रष्टाचार वाली शर्मिंदगी इसको हम नहीं झेल सकते, क्योंकि बात सिर्फ़ पैसों की नहीं है, वो थोड़ा सा परसेंटेज देकर काम करवाने के लिए तैयार हैं, पर उनको रोजाना जिस शर्मिंदगी का सामना करवाया जाता है, जिसके हम आदी हो चुके हैं, वो उससे गुजरने के लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं हम वहाँ बिजनेस नहीं कर पाएँगे, वो चलेगा, पर हमें वहाँ आकर उस झंझट में नहीं पड़ना। तो इस संभावना को मुट्ठी भर लोगों के द्वारा खतरे में डाला जा रहा है, या मुट्ठी भर कहना गलत होगा, ये पूरा का पूरा देश भ्रष्ट लोगों से भरा पड़ा है, क्योंकि मुंबई की सड़कों पर कितने ऐसे लोग हैं जो अगर पुलिस वाले ना हो तो रेड लाइट पर रुकेंगे? मेरे ख्याल से केवल 10 परसेंट लोग रुकेंगे। तो ये 90 परसेंट लोग भ्रष्ट हैं। अगर आप इन्हें मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री बनाएँगे तो आपको पता है वो क्या करेंगे। तो इसको बस एक बुरा सा नाम भ्रष्टाचार देने के बजाय हमें यह समझने की जरूरत है कि एक समाज के तौर पर हम लोग अपने जीवन को सामंतवादी तरीकों से निकालकर एक लोकतांत्रिक तरीके की ओर ले जाने की कोशिश में हैं। लोकतांत्रिक तरीके अब भी हमें समा नहीं पाए हैं, तो मैं कह रहा हूँ हमारे मन में, पर हमारा स्वभाव अब भी सामंतवादी है। लेकिन हम एक लोकतंत्र चलाने की कोशिश में हैं। लोकतंत्र तब तक नहीं होगा जब तक उसके बारे में सक्रिय रूप से यह नहीं पढ़ाया जाता कि लोकतंत्र है क्या, लोकतंत्र की शक्ति क्या होती है, इसका मतलब क्या है, एक लोकतांत्रिक समाज में रहने की ज़िम्मेदारी क्या होती है। ये चीज नहीं हुई है। हमने बस अंग्रेजों से लोकतंत्र ले लिया है और अब हमें लगता है कि हम बस पांच साल में एक बार वोट दे देंगे, अपनी उंगली खराब कर लेंगे और सब कुछ हो जाएगा। नहीं, हमने लोगों को शिक्षित नहीं किया है। हम अब भी एक सामंतवादी समाज हैं जो लोकतांत्रिक होने का नाटक कर रहा है।
मान लीजिए, मैं पहले से बता दूँ कि यह काल्पनिक सवाल है, मान लीजिए अगर आपको एक महीने के लिए देश का प्रधानमंत्री बना दिया जाए तो आप चीजों को कैसे बदलेंगे?
देखिए, लोकतांत्रिक प्रोसेस में ऐसा करने के काफी सारे साधन हैं। मुझे या किसी और को एक महीने के लिए प्रधानमंत्री बनाना बहुत ही क्रूर काम होगा।
चलिए पांच साल के लिए।
हाँ।
तो आप मानते हैं कि एक महीना काफ़ी नहीं होगा? मैं समझ गया।
नहीं, क्योंकि एक महीना बहुत ही भद्दा मज़ाक है। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन, जो भी सिर्फ़ एक महीने के लिए सत्ता में आएगा, वो भारत जैसे विविधता वाले देश में कुछ नहीं कर सकता। इस देश को चलाने के लिए आपको यह समझना होगा कि आप इस देश को पॉलिसी से नहीं चला सकते या कानून से। आप इस देश को तभी चला सकते हैं जब अगर आपको कुछ भी हासिल करना हो, आप उसका एक आंदोलन चलाएँ। अगर आप इसको एक आंदोलन नहीं बनाते, अगर लोग इसके साथ भावनात्मक रूप से जुड़ते नहीं तो कोई कानून, कोई पॉलिसी इस देश में काम नहीं करने वाले। ये सिर्फ़ वो लोग हैं जो कहीं से लाकर यहाँ जमाए गए हैं, जो भारतीयों के साथ पले बढ़े नहीं हैं। वो ये बात नहीं समझते। उन्हें लगता है अगर आप एक रूल बना दें, सब काम हो जाएगा। ये स्विट्जरलैंड नहीं है, जहाँ बस नोटिस बोर्ड पर घोषणा करने से सब उसको मानने लगेंगे। यहाँ आपको इसका आंदोलन बनाना पड़ता है। लोगों को भावनात्मक रूप से लक्ष्य के साथ जोड़ना पड़ता है। अगर आप ये ना करें तो कभी कुछ नहीं होने वाला। तो जो भी प्रधानमंत्री बने, मैं अपने आप को वहाँ नहीं देखना चाहता।
आपके हिसाब से क्या किया जाना चाहिए?
यह बहुत आसानी से किया जा सकता है। मिसाल के लिए ऐसे कई राज्य हैं जो बहुत ज़ोर शोर से प्रगति करते जा रहे हैं। अगर आपने बिहार को देखा हो, बस दस साल पहले मैं बिहार में गाड़ी से घूमा हूँ, बस इसलिए क्योंकि मैं देखना चाहता था कि बिहार कैसा है। यह बिल्कुल अफ़गानिस्तान जैसा दिखता था, इसका ज़्यादातर हिस्सा।
सही बात।
आज चीज़ें हो रही हैं, बहुत बढ़िया चीज़ें हो रही हैं, सिर्फ़ एक आदमी से। गुजरात में बहुत सी चीज़ें हो रही हैं, सिर्फ़ एक इंसान है।
बिल्कुल।
तो क्या हम इस देश के हर राज्य के लिए ऐसे 25 और आदमी या औरतें नहीं पैदा कर सकते? क्या हम इतने नपुंसक हैं कि हम 25 लोग नहीं पैदा कर सकते जिनमें कुछ ईमानदारी हो, जो इस देश के लिए कुछ ठोस कदम उठा सकें? और आज आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना है। भारत के लिए ये धूम का समय है, जहाँ आपको बस कुछ चीज़ों को मैनेज करना है और उसे होने देना है, बस। आपको बस ये देखना है कि आर्थिक प्रक्रिया नियंत्रण से बाहर ना हो जाए। आपको बस उसे मैनेज करना है और कुछ नहीं। ये धूम मचाने का समय है, पूरी दुनिया आपकी ओर देख रही है। सिर्फ़ दो अर्थव्यवस्थाएँ हैं जिन पर सब कुछ निर्भर है। फ़िलहाल वो चीन है और भारत है। भारत बेहतर तरीकों से लैस है क्योंकि ये लोकतांत्रिक देश है और सभी संख्याओं की जाँच की जाती है। लेकिन जो चीन में है उसकी जाँच नहीं की जा सकती तो बहुत से लोग शक करते हैं और डरते हैं क्योंकि इसका समर्थन सरकार करती है। भारत के पास प्रॉपर कारपोरेट ढांचा है। भारत के पास एक भरोसेमंद स्टॉक मार्केट है जिसको पढ़ा जा सकता है। भारत के मार्केट खुले हुए हैं, आप जो चाहें जांच सकते हैं, आपको पता है आपका पैसा कहाँ लग रहा है। तो बेशक भारत दुनिया के सभी निवेशकों के लिए एक स्वाभाविक जगह होगी। बस उन्हें डर हमारे
सिस्टम से।
भ्रष्टाचार से, सिस्टम से नहीं, हमारा सिस्टम उन्हें पसंद है, हमारा भ्रष्टाचार।
भ्रष्ट सिस्टम।
सिस्टम भ्रष्ट नहीं है।
भ्रष्टाचार।
उसकी वजह है वो लोग जो उसको चला रहे हैं।
इनके पास ऐसा तरीका है, ये जो चाहते हैं मुझसे कहलवा के रहते हैं।
नहीं नहीं, जो लोग उसे चला रहे हैं, जो लोग उसे चला रहे हैं, वो समस्या है।
पर उन्हें कैसे ढूंढे? आपने दो राज्यों के बारे में कहा, आपने गुजरात और बिहार का ज़िक्र किया, और अजीब बात है कि इन दोनों में से कोई भी केंद्र द्वारा शासित नहीं है, तो हम कैसे करें? क्या हम राजनीतिक रूप से भ्रष्ट हैं, राजनीतिक तौर पर इतने कमज़ोर हैं, हम ये कैसे करें?
नहीं नहीं नहीं, ये सिर्फ़ इसलिए हो रहा है क्योंकि आम जनता लोकतांत्रिक प्रक्रिया में भाग नहीं ले रही है।
बिल्कुल बिल्कुल।
लोकतांत्रिक प्रक्रिया में भाग लेने का मतलब ये नहीं है कि पाँच साल में एक बार बस अपना वोट डाल दें। कुछ लोग तो वो भी नहीं करते। पर मैं कह रहा हूँ, अगर आप ये करते भी हैं तो वो भी काफ़ी नहीं है। लोकतंत्र एक सक्रिय खेल है, ये देखने वालों का खेल नहीं है। आप आराम से बैठकर ये नहीं कह सकते कि किसी और को लोकतंत्र चलाने दो। लोकतंत्र यानी आप बॉस हैं, आप सोते नहीं रह सकते।
You have to be active to everything around you. If you do not bring that consciousness in people, that awareness and activism in people, it'll not work.
आपको आसपास की हर चीज़ में सक्रिय होना होगा। अगर आप लोगों में ये जागरूकता और एक्टिविज्म नहीं लाते, ये काम नहीं करेगा। इसके साथ ही साथ हर चीज़ के लिए हड़ताल करना, हर चीज़ के लिए बंद लगवा देना, हर चीज़ के लिए, जानते हैं ना, ये हमारे यहाँ का कल्चर है। लोगों ने इस देश को रोक देने की तकनीक समझ रखी है। बंद है, हड़ताल है, पर देश को चलाना कैसे है, ये एक अलग ही तकनीक है। मैं कह रहा हूँ, महीने में कम से कम एक बार आपके मोहल्ले में, आपके क्षेत्र में या आपके आसपास जो भी मिलने जुलने का स्थान है, आपकी गली में, उसकी एक लिस्ट बनाइए। कुछ लोगों को साथ मिलाइए, जो भी काउंसलर या एमएलए हैं उन्हें मीटिंग में बुलाइए, जो किया जाना ज़रूरी है उस बारे में उनसे बात कीजिए। पाँच साल में एक बार वोट दे देना काफ़ी नहीं है, क्योंकि आपने किसी को काम दिया और आप देखते ही नहीं कि वो काम कर रहा है या नहीं, तो इसका इसका कोई मतलब नहीं रह जाता,
मैं एक छोटे शहर में एक लोअर मिडिल क्लास वाली फैमिली में पला बड़ा हूँ। जब मैं बच्चा था, मुझमें हर चीज़ को लेकर एक जिज्ञासा या विस्मय का भाव था। मुझमें आज भी वो हर चीज़ को जानने का भाव है। मुझे बहुत खुशी है कि मैं आज आपसे बात कर रहा हूँ, लेकिन आजकल के बच्चों में मुझे ये गहरी जिज्ञासा का भाव नहीं दिखता।
क्योंकि वो जिज्ञासा की जगह डब्ल्यू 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 को ले आए हैं।
बिल्कुल, बेशक यही हुआ है।
वो पूरा ब्रह्मांड जानते हैं छह साल के होने से पहले ही।
बिल्कुल, उन्हें सब पता होता है। उन्हें बस गूगल पर जाना है और सारी जानकारी हाजिर है। पर जानकारी का मतलब ये ज़रूरी नहीं कि आपको ज्ञान है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो हम कैसे, और वो हमेशा कहेंगे मैं तो ऐसा ही हूँ। मैंने तो अपने चौरासी साल के दादाजी को भी ऐसा कहते हुए नहीं सुना है कि मैं तो ऐसा ही हूँ। तो ये सब क्या है? मैं तो ऐसा ही हूँ, मैं बोर हो गया हूँ, डूड कूल, ऐसा लगता है जैसे बुरा होना कूल है। अगर आप बोले मैं एक अच्छा इंसान हूँ तो आप बोरिंग हैं।
अक्सर वो होते हैं।
हाँ वो हैं। दुनिया के लिए, मार्केटिंग करने वालों के लिए हर पंद्रह मिनट में जो ब्रेकिंग न्यूज़ होती है, जो लाखों चैनलों पर दिखाई जाती हैं, वो कभी अच्छी चीज़ों के बारे में नहीं होती। वो सिर्फ़ आपदा, बलात्कार, रुपयों का हवाला के बारे में होती हैं। हम डर की मार्केटिंग कर रहे हैं। हम ऐसे लोग बनते जा रहे हैं जिन्हें लगातार ये महसूस करवाया जाता है। अब भारत में भी ऐसा ही है कि हम ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जो कि हरगिज शांतिपूर्ण नहीं है, जो कि जहाँ, जो कि एक खतरनाक दुनिया है। माफ़ कीजिएगा, पर मैं कहूँगा हम अमेरिका जैसे बन रहे हैं, जहाँ हम किसी को जरा भी देख नहीं सकते। मैं दो साल पहले अमेरिका में था, मैं किसी को देख रहा था और सोच रहा था कि इनसे अपने होटल का रास्ता पूछूँ या नहीं, क्योंकि मेरे होटल में एक मॉल था और मैं मॉल में गया और जब मैं बाहर आया तो मुझे होटल नहीं दिखाई दिया, क्योंकि मैं ज़रूर कहीं और से बाहर आया हूँगा। तो मैं किसी और को देख रहा था, सोच रहा था क्या मैं इनसे होटल का रास्ता पूछूँ या नहीं। तो उसने कहा,
मुझे घूर क्यों रहे हो?
क्या घूर रहे हो? मैं ठहरा एक्टर, मैंने कहा, क्या मैं आपको घूर रहा हूँ सर? सॉरी, मुझे नहीं पता था मैं आपको घूर रहा हूँ। वो बेचारा मुझे सच में मेरे होटल तक छोड़ कर आया। तो मैं कह रहा था, आप क्या करें कि आप कैसे आज के ज़माने में, आजकल के समय में कैसे कोई थोड़ा सा भोलापन बनाकर रखे, कम से कम थोड़ा सा जिज्ञासा का भाव बनाए रखे, कोई ये कैसे करे?
देखिए, आपने दो चीज़ें कही, जिज्ञासा और भोलापन। जिज्ञासा ज़रूरी नहीं है कि भोलेपन से आए। देखिए, एग्ज़ाम्पल के लिए, जब आप बच्चे थे, आप ज़रूर आसमान की ओर देखते थे, है ना?
ठीक है।
आपने कोशिश की थी। क्या आपने कभी तारे गिने थे?
मैं शिमला में ऐसा करता था, वहाँ करने को कुछ होता नहीं था।
आपने कहाँ तक गिन पाए? आप कहाँ तक गिन पाए थे?
ओ नहीं नहीं, मैं सौ दो सौ के आगे नहीं जा पाया था।
तो मैं ध्यान से छत पर जाकर बैठता था, तारे गिनते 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 और आकाश को ऐसे हिस्सों में बांटकर गिनता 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 रहता था।
Count, count, count.
मैं सत्रह सौ तक जा पाया और फिर सब गड़बड़ हो गया। जो यहाँ था अब नहीं है और जो वहाँ नहीं था अब आ गया है। समझ रहे हैं? सब मिक्सअप हो जाता है। और वो अपने आप में एक अचंभा था। सत्रह सौ ने ही मेरे होश उड़ा दिए थे। आज वैज्ञानिक बता रहे हैं वहाँ पर सौ अरब गैलेक्सी या आकाश गंगाएँ हैं। तारे नहीं, गैलेक्सी। तो जैसे जैसे आप खोजेंगे, जैसे जैसे आप जानेंगे, आपकी जिज्ञासा और बढ़ेगी, क्योंकि आपको अस्तित्व की प्रकृति का एहसास होगा। तो आपकी जिज्ञासा में विस्फोट हो जाएगा। तो जिज्ञासा भोलेपन के होने या ना होने की वजह से गायब नहीं हुई है, बल्कि इसलिए क्योंकि जिसे हम ज्ञान कहते हैं, वो ज़िंदगी के बेतुके निष्कर्ष हैं। आज लोग अपने ध्यान न दे पाने की क्षमता को एक योग्यता की तरह लेकर घूम रहे हैं। अस्तित्व में कोई भी चीज़ आपके लिए सिर्फ़ तभी फलीभूत होती है जब आप उस पर ज़रूरी ध्यान देते हैं। पर अब लोग ऐसे बन गए हैं।
वो किसी चीज़ को ध्यान से नहीं देख सकते, हर चीज़ को चक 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 ऐसे देखते हैं। ऐसी अवस्था में आप में कोई जिज्ञासा नहीं होगी, सिर में बस निष्कर्ष होंगे, कोई समझ नहीं है। आप सिर्फ़ और सिर्फ़ सिर में खुद से बड़बड़ाते रहेंगे, कोई समझ नहीं होगी। अगर समझ होती तो मन की ये बकबक रुक जाती। अगर आप कुछ बेहद खूबसूरत चीज़ देखते, कुछ दिलचस्प लगता, सब कुछ रुक जाता। लोग आपकी फ़िल्में क्यों एंजॉय करते हैं? क्योंकि आप लाइटें बंद कर देते हैं, तब वो एक चीज़ पर फोकस्ड हो जाते हैं। फिर कुछ नब्बे मिनटों या जितने भी मिनट के लिए उनके मन की बकबक गायब हो जाती है, कुछ और हो रहा होता है। ये उनका ध्यान है जो अंतर लेकर आता है। वो जो स्क्रीन पर चल रहा है वो नहीं, वो तो सिर्फ़ उनके ध्यान को पकड़े रखने का एक साधन है, पर यह उनका ध्यान है, उनका निरंतर ध्यान जो उन्हें वहाँ होने का अनुभव देता है। तो ये एक शुरुआती टाइप का मेडिटेशन है, इसको धारणा कहते हैं।
तो कोई आज के समय में इस ध्यान की अवधि को कैसे बनाए रखे?
एक आसान चीज़ यह है कि हर किसी को खुद के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करना चाहिए। हर स्कूल को, हर बच्चे के लिए कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे बच्चे को आवश्यक रूप से किसी चीज़ पर लगातार ध्यान देना हो। यह संगीत हो सकता है, नृत्य हो सकता है। देखिए, आप संगीत या नृत्य तब तक नहीं कर सकते जब तक आप पूरा ध्यान नहीं दे रहे हो, नहीं तो आप खुद का मजाक बना बैठेंगे। पर पर आप बिना ध्यान दिए परीक्षा पास कर सकते हैं। आप समझ रहे हैं?
ये सही कहा।
मैंने देखा है, ये बड़ी आसान चीज़ है। बच्चे हमारे यहाँ आते थे। हमारे यहाँ ईशा होम स्कूल है जिसे बहुत ही अलग तरीके से चलाया जाता है। एक दिन मैं असेंबली में गया, ये सब छः साढ़े छः साल के बच्चे ऐसे ऐसे कर रहे थे। मैंने पूछा, ये बच्चे ऐसे टूटे हुए लट्टुओं जैसे क्यों हैं? ये ऐसे क्यों डोल रहे हैं? फिर मैंने बस ये एक चीज शुरू करवाई, हर रोज सुबह पंद्रह मिनट के लिए सारे गामा पाधानीसा, हर किसी को ये करना ही होगा। और दो महीने बाद आप जाइए, वो सब ऐसे बैठे थे। और बस इतना ही चाहिए। आप बस उन्हें जंगल में ले जाइए, उन्हें रात में बिना टॉर्च, बिना मोबाइल, बिना किसी चीज के सुरक्षित माहौल में चलवाइए। आप देखेंगे सिर्फ एक रात में उनकी जिज्ञासा के भाव में बहुत बड़ा बदलाव दिखेगा। पर हम उन्हें शारीरिक रूप से इन सब चीजों के लिए असमर्थ बना रहे हैं। बस कंप्यूटर के सामने बैठने से वो शारीरिक रूप से असमर्थ हो रहे हैं। जब शरीर में तकलीफ होगी तो वो विरोध करेंगे और कुछ नहीं करेंगे। तो माता पिता को इस बारे में जरूर कुछ करना चाहिए। बच्चों को बड़ा करना मतलब बस उन्हें स्कूल भेजने और मार्क्स और ग्रेड्स दिलवाना नहीं होता। आपके बच्चे को उसके शरीर में, उसके मन में अपनी पूरी क्षमता से खेलना चाहिए। सिर्फ तभी ये चीज उनके जीवन में सफलता के रूप में सामने आएगी। सिर्फ मार्क्स से सफलता नहीं मिल पाएगी।
उसके लिए माता पिता को भी खुशी और शांति से रहना होगा।
बिल्कुल।
आपको गुस्सा आता है?
आप चाहते हैं मैं भी गुस्सा करूँ?
आप कर सकते हैं।
ऐसा नहीं है मैं गुस्सा करने में सक्षम नहीं हूँ, मैं सब कुछ करने में सक्षम हूँ। बात बस इतनी सी है कि मैंने ये सौभाग्य किसी को दिया नहीं है कि वो मुझे गुस्सा दिला सकें या मुझे खुश कर सकें, वो मुझे नाखुश कर सकें, वो मुझे दुखी कर सकें। मैंने ये सौभाग्य किसी को नहीं दिया है। अगर किसी को डांट की ज़रूरत है तो मैं ज़ोर से चिल्लाता हूँ।
So what makes you angry?
इससे मुझे गुस्सा नहीं आता। अगर उनको डांट चाहिए होती है तो मैं बस डांट देता हूँ। देखिए, दुनिया में अलग अलग किस्म के लोग होते हैं। यहाँ कुछ ऐसे लोग हैं, अगर मैं बस उन्हें देखूँ तो समझ जाएँगे उन्हें क्यों देखा जा रहा है। कुछ ऐसे हैं, अगर आप उन्हें देखें तो बस आपको घूरते रहेंगे। अगर आप प्यार से कहें तो वो समझ जाएँगे। कुछ ऐसे हैं जो प्यार से कहने पर भी नहीं समझेंगे, उन पर आपको चिल्लाना पड़ेगा। कुछ ऐसे हैं जिन पर अगर आप चिल्ला भी दें तो भी नहीं समझेंगे, आपको उनके सिर पर खटखटाना पड़ेगा। दुनिया में अलग अलग स्तर की संवेदनशीलताएँ हैं। आपकी प्रतिक्रिया उन हालातों के मुताबिक होनी चाहिए जिनमें आप रहते हैं। मैंने अपने आप को ऐसे बाँध कर नहीं रखा है कि मैं ये नहीं कहूँगा, मैं सौ में रहूँगा, मैं अच्छे से रहूँगा। मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं है। मैं सिर्फ़ उन हालातों के हिसाब से काम करता हूँ जिनमें मैं होता हूँ। आपको जिसकी ज़रूरत है मैं वो करूँगा। आपको सिर्फ़ डांट की ज़रूरत है मैं डांटूँगा। मुझे क्या दिक्कत है?
आप में क्या कमी है?
मेरी कमी यह है कि मैं उतना लंबा नहीं हूँ।
आपका कद यहाँ सबसे ज़्यादा ऊँचा है, हम जानते हैं।
मैं थोड़ा छोटा पैदा हो गया।
आप अकेला महसूस करते हैं?
जब आप अकेले हों और अकेलापन महसूस करें, ज़ाहिर है आप बुरी संगत में हैं, है ना?
कहना ही पड़ेगा, आपसे बात करना एक बहुत बढ़िया सफ़र है। इससे पहले कि हम सवालों के लिए दर्शकों के पास जाएँ, अगर आपको अपने आप को एक शब्द में बताना हो तो वो एक शब्द क्या होगा? दिव्यदर्शी के अलावा।
Okay.
क्या आप वाइल्ड लाइफ को एक शब्द मानेंगे या दो?
आपके लिए एक शब्द।
एक शब्द। जीवन, असंस्कृत, बेतरतीब और बस वाइल्ड, और जैसा ये है, मैं ये हूँ।
आप बहुत प्यारे भी हैं।
बस जीवन, और कुछ नहीं।
आपसे बात करना बहुत कुछ सिखा गया। मुझे कहना होगा कि मैं बहुत संपन्न महसूस कर रहा हूँ। ठीक है, तो दर्शकों की ओर से कोई सवाल? हाँ जी, प्लीज़। किरण जी आपसे सवाल पूछना चाहती हैं।
मुझे पता है इनके लिए है ना?
मेरे लिए नहीं।
अनुपम से पूछे सारे सवालों के जवाब अभी नहीं मिल पाए हालाँकि, तो मैं दोबारा से पूछने की कोशिश नहीं करूँगी, पर मैं कहूँगी कि आखिरकार आज आपसे मिलकर बहुत सौभाग्यशाली महसूस कर रही हूँ मैं। बहुत सालों पहले मैंने आपकी किताब मिस्टिक म्यूजिंग पढ़ी थी, जब मैंने अपने भाई, अपने छोटे भाई को खो दिया था। ये हमारे परिवार के लिए बहुत दुखद था और ये कुछ ऐसा था कि जिसको संभालना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। आपकी किताब ने मुझे काफ़ी साहस दिया और बहुत राहत दी। साथ ही इसमें आत्मा के बारे में बातें थी इसमें यह भी कहा गया था कि जीवन एक लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। उसमें आपने लिखा कि जब आप, आपकी पत्नी और सब लोग ध्यानलिंग का निर्माण कर रहे थे और आपने कहा था कि कैसे जीवन का धागा, यानी ऐसा कुछ था जो इतना नाजुक हो गया और वो उसे संभाल नहीं सकी और वो चल बसी। आपका ये कहने से क्या मतलब था?
आपके अंदर का जीवन आपकी भौतिकता से जुड़े रहने की कोशिश करता है। आपके शरीर को आपने इकट्ठा किया है। आप ये नहीं है, ये मटेरियल है। ये बस इस धरती का एक हिस्सा है। जिस चीज़ को आपने इस धरती से उठाया है, अगर उसे इस जीवन से जुड़े रहना है, जिसे आप मैं कहती हैं, आपको एक विशेष स्तर के स्पंदन में होना पड़ता है। अगर आपने तीव्रता को एक निश्चित पॉइंट से नीचे गिरा दिया, तब आप इसे नहीं संभाल पाते। इसे कहते हैं बुढ़ापे की वजह से मरना। अगर आपने किसी अपने को ध्यान से देखा हो, जो बुढ़ापे की वजह से मर रहे हों, तो आप देखेंगे कि उनकी आँखें बेजान हो जाती हैं, जीवन बेजान हो जाता है। जैसे कि शरीर उस जीवन को संभालने में संघर्ष कर रहा हो, पर वो संभाल नहीं पाता क्योंकि वो बहुत कमज़ोर हो गया है। अगर इस स्पंदन की तीव्रता एक स्तर के नीचे चली जाए तो फिर यह शरीर से जुड़ी नहीं रह सकती, ये शरीर छोड़ देगी। तो इसे आमतौर पर शांति से गुजर जाना कहते हैं, क्योंकि ये बिना किसी संघर्ष के चला गया है। ऐसा तब है जब तीव्रता कम हो गई हो। एक और तरीका है, वो है कि आप जीवन की तीव्रता को इतना बढ़ा दें कि वो एक सामान्य स्तर से ऊपर चला जाए, तब भी आप शरीर छोड़ देते हैं। तो आध्यात्मिक साधना यानी आपने जीवन की तीव्रता को सबसे ऊँचे स्तर तक लेकर जाना, क्योंकि सिर्फ़ तभी जब जीवन की तीव्रता ज़्यादा होती है, यह ऐसा है जैसे वोल्टेज ज़्यादा हो तभी तो लाइट ज़्यादा चमकती है। अगर आपका वोल्टेज कम हो तो लाइट कम हो जाती है, आपकी जागरूकता कम हो जाएगी और समझने की क्षमता कम हो जाएगी। ऐसे में आप केवल ज़िंदा रहना क्या है जान पाएँगे। तो आप इसकी तीव्रता बढ़ाना चाहते हैं। तो जब आप इसे एक विशेष स्तर से ज़्यादा बढ़ा देते हैं तो हमेशा एक खतरा बना रहता है कि आप बाहर निकल सकते हैं। तो हम कुछ चीज़ें फिक्स कर देते हैं। जब कोई आध्यात्मिक साधक बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा होता है तो हम आपके शरीर को कुछ इस तरह फिक्स कर देते हैं कि वैसा ना हो पाए। बस कल ही जब आश्रम में सत्संग हो रहा था तो हम वहाँ मौजूद थे। तो किसी महिला ने पूछा कि लड़की की जब शादी होती है तो उसके पैर में अंगूठी क्यों पहनाई जाती है? क्योंकि शादी इतना बड़ा अनुभव हुआ करता था कि वो शरीर छोड़ सकती थी। आठ साल की उम्र में उनकी शादी करा दी जाती थी और वो एक दूसरे को चौदह पंद्रह की उम्र से पहले देख नहीं सकते थे। पर मानसिक तौर पर और भावनात्मक रूप से उन्हें यह सिखाया जाता था, समझाया जाता था कि वो ये मान लें कि उनका पति परमेश्वर जैसा होगा, जब वो उनसे मिलेंगी तो जीवन विस्फोट होगा। तो ये संभावना बच्चे के मन में विकसित की जाती थी और जब वो शारीरिक रूप से तैयार होती थी तब उन्हें विदा किया जाता था।
क्योंकि इस देश में, इस संस्कृति में कोई व्यापार नहीं होता, कोई शादी नहीं होती, कोई बच्चा नहीं होता, कोई परिवार नहीं होता, हर चीज़ सिर्फ़ आपकी मुक्ति पाने का एक साधन है। आप शादी इसलिए करते हैं क्योंकि आप उसका इस्तेमाल अपनी मुक्ति के लिए करना चाहते हैं। आप बच्चे पालते हैं क्योंकि आप उसका इस्तेमाल अपनी मुक्ति के लिए करना चाहते हैं। आप संन्यासी इसलिए बनते हैं क्योंकि आप उसका इस्तेमाल करना चाहते हैं। चाहे आप जो भी करते हैं, सब कुछ आपकी मुक्ति और मुक्ति के लिए होता है। तो इस वजह से वो एक लड़के और लड़की को इस तरह से पालते पोसते थे कि चार पाँच साल तक वो एक दूसरे को देखते नहीं थे, पर उन्हें यह विश्वास दिलाया जाता था कि जब वो मिलेंगे तब कुछ होगा। एक बच्चे के दिमाग में ये इतनी बड़ी संभावना बन चुकी होती थी। कुछ का मतलब वो नहीं है जैसा आजकल के आजकल के नौजवान सोच रहे हैं। कुछ का मतलब बस एक ही चीज़ है और कुछ नहीं, ठीक है? ये सिर्फ़ उस एक चीज़ के बारे में नहीं सोच रहे हैं। ये केवल दो शरीरों का मिलन नहीं है, न ही सिर्फ़ दो मनों और भावनाओं का मिलन है, बल्कि ये दो जीवनों का एक हो जाना है। तो इसके लिए हमने बहुत सारे साधन बनाए हैं। आप जानते हैं, मंगल सूत्र नाम की एक चीज़ होती है। सूत्र यानी काइट को हिंदी में क्या कहते हैं?
पतंग।
पतंग है ना? उसके लिए एक सूत्र होता है ना?
या डोर।
तो अगर आपके पास सही किस्म का सूत्र होगा तो आपकी पतंग उड़ेगी। तो मंगल सूत्र बस यही है कि इसे एक खास तरह से तैयार करते हैं। ये एक ऊर्जान्वित धागा है और आपको इसे हर साल बदलना होता है। जिसको पता है कि ये क्या है, वो आपको एक जीवन सूत्र देता है जो पति और पत्नी की ऊर्जाओं से इस तरह से मिले कि उनका सिर्फ़ तन, मन और भावनाएँ ही नहीं, बल्कि उनका जीवन एक दूसरे में बन जाए। अतीत में कितनी ही बार ऐसा हुआ है। आजकल ऐसा होना कम हो गया है। अगर पति या पत्नी में से कोई एक मर जाए तो 40 दिन के अंदर अंदर उनका साथी भी ऐसे ही मर जाता है। क्या आपने इसके बारे में सुना है?
Yes, yes.
एक वक्त था जब फिल्मी लोग जन्म जन्म वाले गाना गाया करते थे। अब ये रिश्तों के एक्सपायरी डेट की बात कर रहे हैं।
Relationships.
अब कोई जन्म जन्म वाले गाने नहीं आते,
No janam janam song.
क्योंकि मकसद दो जानों को एक करने का था। तन कैसे मिलते हैं, मन कैसे मिलते हैं, भावनाएँ कैसे मिलती हैं, वो उतना ज़रूरी नहीं था। दो जानें एक में जुड़ रही हैं। तो एक तरह का जुड़ाव होता था। उनमें से कई ने एक दूसरे से बात भी नहीं की होती थी। ये एक ऐसा जुड़ाव है जो समझाया नहीं जा सकता। उनमें इस मिलन का भाव इतना गहरा था क्योंकि एक वैज्ञानिक प्रक्रिया थी जिससे दो जीवनों को ऐसे मिला दिया जाता था कि ऐसा कोई सवाल ही नहीं था कि तालमेल ना बैठे या ऐसा या वैसा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपकी शैतान से शादी हो गई फिर भी आप जुड़े रहेंगे और आपको अपने अंदर उल्लास का एहसास होगा, सिर्फ़ इसलिए क्योंकि आपको अपने अंदर मिलन का एक भाव महसूस होता है, ना कि इसलिए कि दूसरा कुछ कर रहा है। तो अब ऐसी शादी में कोई क्या करता है, आपके पति या पत्नी क्या करते हैं, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। आप बस अपने अंदर जैसे हैं, वो एक बड़ा विस्फोटक अनुभव होता है। अतीत में बहुत सी महिलाएँ ऐसी होती थीं, क्योंकि प्रोसेस बड़ा वैज्ञानिक था और इसको ढंग से किया जाता था। तो वो हमेशा मेटल की अंगूठी अपने पैर के अंगूठे में, हाथ के अनामिका अंगूठी में पहना करते थे, क्योंकि अगर आपके शरीर में कुछ विशेष जगहों पर मेटल हो तो आप गलती से शरीर नहीं छोड़ेंगे। तो जब आप आध्यात्मिक साधना करते हैं और जब हम देखते हैं कोई बहुत ही तीव्रता पकड़ रहा है तो पहली चीज़ ये कि उन्हें हम तांबे की एक सामान्य सी अंगूठी भेंट करते हैं, जिसे उन्हें पहनना ज़रूरी है। यह पहनना ज़रूरी है और वो इसे बिना अनुमति के नहीं निकाल सकते, क्योंकि अगर ये साधारण सा मेटल उनकी अनामिका उंगली पर होगा और जब वो उल्लास के एक विशेष स्तर पर पहुँचेंगे तो गलती से वो अपने शरीर से बाहर नहीं फिसलेंगे। तो वो बहुत उल्लास की ऐसी अवस्थाओं में आई और स्वाभाविक रूप से उन्होंने थोड़े बहुत जेवर वगैरह पहन रखे थे। इन बातों की चर्चा इससे पहले कभी नहीं की गई थी। बहुत सी चीज़ें हैं जिनकी चर्चा से मैं इनकार कर देता हूँ, क्योंकि साधन तभी अच्छे से काम करते हैं जब लोगों को पता नहीं होता कि वो कैसे काम करते हैं। तो हम बस लोगों को इसे पहना देते हैं, कभी समझाते नहीं हैं। पर जब ऐसी स्थिति आई तो मुझे बताना पड़ा कि क्या हुआ है। वो वहाँ पर पूर्णिमा की शाम को सबके साथ बैठी हुई थी। आसपास लोग थे और पाँच मिनट बाद ये मंदिर की बात है। वो उठी और चली गईं। मेरी आँखें बंद थी, मुझे पता था वो उठी हैं। मुझे थोड़ी चिढ़न हुई, क्योंकि बैठने के बाद कोई खड़ा नहीं होता। जब तक हम बताते नहीं कि समय हो गया है, कोई कभी उठता नहीं है। और बाकी सारे लोगों में से मेरी पत्नी उठकर जाती हैं, मुझे थोड़ी सी चिड़चिड़ाहट हुई कि वो इतने सारे लोगों में वो क्यों उठ रही हैं। फिर मैंने नजरअंदाज किया और बैठ गया। पाँच मिनट बाद वो आई और बैठ गई। अगले सात आठ मिनट में वो बस ऐसे ही चली गईं। जब मैंने देखा वो जा चुकी थीं, अपने चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कान लिए हुए। फिर मैंने देखा उन्होंने अपने नाक से नथ उतार दी थी, उन्होंने अपनी चूड़ियाँ उतार दी थी, अपने पैर से बिछिया उतार दी थी। देखिए, उन्हें यह बात बोध से नहीं पता थी, पर उस वक्त उन्हें ऐसा लगा कि यही चीज़ें उन्हें रोक रही हैं और उन्होंने वो सब चीज़ें निकाल दी और वॉश बेसिन के पास रख दी और वापस आकर बैठ गईं। और आकर बैठने के अगले सात आठ मिनट में वो, पर यह किसी हादसे की वजह से नहीं हुआ था। उन्होंने ये बात ऐसा होने की नौ महीने पहले ही बता दी थी। उन्होंने मेरी बेटी को तैयार कर दिया था जो उस समय सिर्फ़ सात साल की थी आ, कि वो इस महीने जाने वाली हैं, पर कुछ कारणों से ये एक महीने पहले हो गया। कई वजह हैं, वो अलग बात है, लेकिन इस देश में ये कोई नई बात नहीं है। कितने ही योगी बस बैठ जाते हैं और सबको बता देते हैं और अपना शरीर छोड़ देते हैं, और वो आध्यात्मिक साधना में कोई बहुत गहरी उतरी हुई नहीं थी। वो बस एक बड़ी जीवंत, वो या तो बहुत ऊपर होती थी या नीचे होती थी, you know, वो या तो बिल्कुल उल्लासपूर्ण होती थी या बिल्कुल नीचे, उन्हें बीच का कुछ पता नहीं था।
<laughs>
वो ऐसी नहीं थी जिनको आप योगी मान लें या साधना में स्थापित होंगी सोचें, ऐसा कुछ नहीं था। वो बस बहुत ही जीवंत इंसान थे और बस यही चाहिए होता है कि आप जीवंत हों, बस यही चाहिए होता है। ऐसा नहीं है कि आपको ये और वो पता होना चाहिए, आप बस सौ प्रतिशत जीवंत होने चाहिए, बस इतनी ही योग्यता की ज़रूरत होती है। और उन्होंने उस तरफ़ काम करना शुरू किया, नौ महीने पहले सबको बता दिया, हमने बहुत तरीकों से उन्हें रोकने की कोशिश की कि ये धीमा हो जाए, पर जो होना था वो हुआ।
हाँ जी, प्लीज़।
ईशा योग केंद्र कोयम्बतूर में आपकी पत्नी की समाधि के पास एक तस्वीर है जिसने मुझे रीढ़ की हड्डी तक कपा दिया था। मेरी समझ में वो विशुद्ध परमानंद की भावनाएँ थी। कोई जीवन में परमानंद की ऐसी ऊंचाइयों को कैसे छू सकता है?
देखिए, यहाँ मौजूद हर जीव खुशी के लिए सक्षम है, आनंदमय होने के लिए सक्षम है, परमानंदमय होने के लिए सक्षम है। दिक्कत बस यही है कि वो इसको बनाए नहीं रख पाते। समस्या कायम रख पाने की है। सभी ने इन सब के कुछ पल जिए हैं, पर वहाँ बने रहने के लिए, वहाँ होने के लिए आपने ज़रूरी बुनियाद नहीं बनाई है। देखिए, अगर एक दीवार हो और आप कूद सकते हैं और दूसरी तरफ़ झाँक सकते हैं, या आप ट्रैम्पलिन पर उछल सकते हैं और थोड़ी और देर तक झाँक सकते हैं, पर आप नीचे आ जाएँगे। पर अगर आप एक सीढ़ी बना लें जो कूदने जितना रोमांटिक नहीं है, पर अगर आप ऊपर चढ़ गए तो आप दीवार पार कर जाएँगे। इनको अलग अलग नाम देने के बजाय आनंद, परमानंद या ये और वो, मिठास, सबसे ऊँचे दर्जे की मिठास हर इंसान को बस यही चाहिए होता है। अगर आपका शरीर मधुर हो तो हम इसे सेहत कहते हैं। अगर ये बहुत मधुर हो तो हम इसे सुख कहते हैं। अगर आपका मन मधुर हो तो हम इसे शांति कहते हैं। अगर ये बहुत मधुर हो तो हम इसे खुशी कहते हैं। अगर आपकी भावनाएँ मधुर हों तो हम इसे प्रेम कहते हैं। अगर ये बहुत मधुर हों तो हम इसे करुणा कहते हैं। अगर आपकी जीवन ऊर्जाएँ मधुर हों तो हम इसे आनंद कहते हैं। अगर ये बहुत ज़्यादा मधुर हों तो हम इसे परमानंद कहते हैं। अगर आपका आसपास का माहौल मधुर हो तो हम आपको सफल कहते हैं। हर इंसान बस यही तो चाहता है है ना? और ज़्यादा कुछ नहीं। आप अपने अंदर मिठास चाहते हैं, आप बाहर मिठास चाहते हैं। इंसान बस इतना ही तो चाहता है। बाहरी हालातों की मधुरता के लिए आपको लोगों की मदद चाहिए। हाँ? ये कला है। आपको जुगाड़ लगानी पड़ती है, समझौते करने पड़ते हैं, आपको साथ साथ स्थितियों को ढंग से संभालना पड़ता है। बाहरी मधुरता बनाना एक खास टैलेंट है, खास योग्यता है। हर कोई बाहर ऐसा नहीं कर पाता। पर जब आंतरिकता की बात आती है तो हम सभी समान रूप से सक्षम हैं। कोई भी किसी दूसरे से ज़्यादा संपन्न पैदा नहीं हुआ है। हर इंसान आंतरिक आयामों के लिए समान रूप से सक्षम है। तो कोई परमानंद में बैठा है, मैं वहाँ कैसे पहुंचूं? क्या यह मेरे लिए संभव है? ऐसा सवाल तो आप पूछे ही मत। अगर यह मेरे लिए संभव है तो यह आपके लिए भी जरूर संभव है। पर जो काम मैं बाहर करता हूं, क्या वो आपके लिए संभव है? शायद हाँ, शायद ना। पर जो मैं आंतरिक रूप से करता हूं, क्या वो आपके लिए संभव है? बिल्कुल बिल्कुल संभव है। आंतरिक अनुभव के लिए किसी को भी नकारा नहीं जा सकता। बाहरी क्षमताओं की बात अलग है। तो क्या करने की जरूरत है? तो आपने इनर इंजीनियरिंग में जो भी जाना है वो मूलभूत चीज है। अगर आपने ये एक चीज सही से ले ली तो आप अपने आप उसमें विकास कर लेंगे। समस्या यह है कि आप रोज उसको पहले जैसा बनाते रहते हैं, आप समझे? तो रोज सुबह आप ये करें, अब हम ईशा क्रिया की सीडी पूरे मुंबई में दे रहे हैं, तो रोज सुबह आप अपने आप को इनर इंजीनियरिंग का तीन मिनट का क्रैश कोर्स दीजिएगा। आप देखेंगे तीन महीनों के अंदर बहुत ही सुखद महसूस करेंगे। छह महीने के अंदर अंदर आप, अगर आप बस यूं ही एक पेड़ को देखेंगे आप परमानंद में फूट पड़ेंगे। अगर आप बादल को देखेंगे आप परमानंद में फूट पड़ेंगे। अगर आप अपनी आंखें बंद करेंगे आप वहां होंगे, चाहे जो भी हो, आपको सिर्फ बहाना चाहिए होगा, आप ऐसे बन जाएंगे पक्का, क्योंकि यही बुनियादी चीजें हैं। इसीलिए मैं इसे इंजीनियरिंग कह रहा हूं, क्योंकि अगर आप किसी चीज को इंजीनियरिंग करना चाहते हैं तो आपको इसे सही से करना होगा, नहीं तो वो काम नहीं करेगी। आप ऐसे ही, आप इस बिल्डिंग को बनाना चाहते हैं, आप इसको बस जैसे तैसे बनाकर इसके खड़े रहने की आशा नहीं कर सकते, ये खड़ी नहीं रहेगी। आपको इसको एक खास तरीके से रखना होता है, तभी बिल्डिंग खड़ी होती है, है ना? इसी तरह से आपको भी अपने आप को एक खास तरीके से थामना होगा, तभी ये अनुभव बना रहेगा, नहीं तो एक पल ऊपर होगा और फिर नीचे।
साथ ही मुझे लगता है, अगर आपकी अनुमति हो तो, अगर आप अपनी खुशी के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं तो शायद ये संभव है कि आप खुश न हो पाएं। पर अगर आप तय कर लें कि आपको खुश बने रहना है तो खुश रहने की संभावना बनी रहेगी।
आप उनके पति को कम क्यों समझ रहे हैं?
Then there is a possibility.
जी।
सभी को गुड इवनिंग। गुरुजी, मैं ये जानना चाहता हूँ कि इंसान हमेशा ज़्यादा और ज़्यादा के लिए तरसता रहता है और जो भी मिलता है उससे खुश नहीं होता। बेशक आपने अभी समझाया है कि खुशी एक आंतरिक अवस्था है। आप आम लोगों को अपने जीवन में खुशी और शांति लाने के लिए क्या सलाह देना चाहेंगे?
<laughs> आसान क्वेश्चन पूछा आपने, हाँ?
समस्या यह नहीं है कि इंसान ज्यादा के लिए तरस रहे हैं, वो बहुत कम की चाहत रखते हैं। फिलहाल जब मानव चेतना पूरे ब्रह्मांड को थाम सकती है तो उसे चाहने के बजाय वो मुंबई में एक अपार्टमेंट के लिए तरस रहे हैं। ये मूर्खता है।
तो वो इसलिए दुखी नहीं है कि वो ज़्यादा के लिए तरस रहे हैं, वो बहुत कम की चाह रखते हैं। वो अपने तरसने में भी कंजूस हैं।
That
ये उनकी समस्या है। प्लीज़, आप हर चीज़ की इच्छा रखिए, आप शानदार होंगे, कोई दुख नहीं होगा। आप छोटी छोटी चीज़ों के लिए तरसते हैं, ये आपकी समस्या है। जब इतनी बड़ी संभावना मौजूद है, इतनी छोटी चीज़ चाहना, इसके पीछे भागना, मैं कहूँगा ये गुनाह है। तो वो इस गुनाह की वजह से परेशान है। उन्हें अपने गुनाहों की सजा मिल रही है और ज़्यादा चाहने की नहीं है, वो उतना चाह ही नहीं पा रहे हैं। जब सृष्टि और सृष्टा उनके लिए संभव हैं, उनको बस प्रॉपर्टी का ये छोटा सा टुकड़ा चाहिए होता है, वो बस इतना ही सोचते हैं, उसके आगे सोचते ही नहीं है, इसीलिए वो दुखी हैं। अपने आप को सीमित रखने की वजह से, ना कि बहुत ज़्यादा चाहने की वजह से। क्या मैं एक मंत्र जाप कर सकता हूँ?
जी बिल्कुल।
करचरणकृतं वा कायजं कर्मजं वा श्रवणनयनजं वा मानसं वा अपराधम् विहितम् अविहितं वा सर्वमेतच्छमस्व। जय जय करुणाब्धे। जय जय करुणाब्धे। आं श्री महादेव शम्भो।
अब तुरंत सवाल उठेगा कि यह प्रार्थना किस लिए है? ये प्रार्थना नहीं है। आपको यह समझना होगा कि संस्कृति में कभी प्रार्थनाएँ नहीं होती, बस आवाहन होते हैं। प्रार्थना तो अभी अभी आई है। प्रार्थना मतलब आप किसी से बात करने की कोशिश कर रहे हैं। आवाहन मतलब आप अपने सबसे बेहतरीन रूप को सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं। अब आसान भाषा में इस मंत्र का मतलब है कि सभी में जिस चीज़ पर मैं चलता हूँ, जिस हवा में मैं सांस लेता हूँ, वो पानी जो मैं पीता हूँ, वो भोजन जो मैं खाता हूँ, वो जगह जहाँ हम रहते हैं, उसमें सृष्टा का हाथ सक्रिय है। एक लौती सबसे खूबसूरत चीज़ जो आप कर सकते हैं वो ये है कि इसके साथ पूरी तरह शामिल होकर भी आप सृष्टि के काम को बिगाड़ें मत।
आप रचयिता के काम को न बिगाड़ें, यानी आप कुछ ऐसा न करें जो सृष्टा की मर्ज़ी से अलग हो। सृष्टि के पीछे की बुद्धिमत्ता, उसके जो इरादे हैं, आप उनके साथ ताल में रहें और अपनी बकवास भरी चीज़ें न करें। तो ये एक यात्रा है, सृष्टि के एक अंश होने से सृष्टा होने की यात्रा। हर इंसान में एक क्षमता है। ये मेरी इच्छा है और आशीर्वाद है कि ये आपके जीवन की एक सच्चाई बने। यहाँ उपस्थित होने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।